Welcome guys, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कुछ मेडिसिनल suffix के बारे में। जब भी आप टेबलेट या कोई medicine देखते हो तो उस पर MR, SP, ER, DSP वगैरह जो है ये लिखे रहते हैं। अब दोस्तों ये medicine पर लिखे हैं तो कुछ ना कुछ तो इसका मतलब है। तो अगर आप जानना चाहते हो कि क्या मतलब है, क्या है ये, तो आप इस वीडियो को पूरा देखें और मेरे साथ बने रहिए। तो दोस्तों मैं इस वीडियो में पूरा ये डिटेल में बताने वाला हूँ कौन कौन सी वो ऐसी medicine भी हैं जिनमें ये लगे रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों जैसे कुछ suffix हैं, जैसे TH हो गया, AT हो गया, ER हो गया, MR हो गया, SP हो गया। जैसे TH है थायोकोल्सिकोसाइड हो गया, AT atenolol हो गया, ER extended release हो गया, MR muscles relaxant हो गया, SP सेरेटोपेप्टिडेट हो गया। अब दोस्तों ये लिखे क्यों होते हैं, क्या मतलब है, लिख क्यों दिया है, तो हम यही इस वीडियो में देखने वाले हैं और उनकी medicine भी देखने वाले हैं कि वो कौन सी ऐसी medicine है जिनके आगे लिखे रहते हैं। ओके, अब देखिए, चलिए दोस्तों अब हम स्टार्ट करते हैं। पहली medicine है हमारी ये जीरोडोल TH के बारे में। जैसे ये जीरोडोल TH, अब जीरोडोल TH, Zerodol SP आता है, जीरोडोल P आता है, जीरोडोल TH थायोकोल्सिकोसाइड होता है इसमें। TH का मतलब इसमें नहीं लग दिया थायोकोल्सिकोसाइड, जिसका मतलब है ये जो है बहुत दर्द निवारक में, मसल्स रिलैक्सेशन में, इसमें दर्द के उसमें यूज़ होता है। अब दूसरा देख लेते हैं दोस्तों। अब एटिनोलोल हो गया दूसरा। अब AT, अब कहाँ कहीं पर लिख दिया एम्लोकाइंड AT, एम्लोकाइंड मतलब एम्लोडिपिन, AT का मतलब है एटिनोलोल, जो कि ब्लड प्रेशर में यूज़ की जाती है दोस्तों। अगले की बात करते हैं अब हम लेनोल ER। ER मतलब एक्सटेंडेड रिलीज। एक्सटेंडेड रिलीज होता है जिसका एक टाइम पीरियड होता है, मतलब वो धीरे धीरे रिलीज होती रहती है, धीरे धीरे रिलीज होती रहती है। अब SP दोस्तों, SP का है सेरेटोपेप्टिडेस, सेरेटोपेप्टिडेस को शॉर्ट फॉर्म में कर दिया। अब दोस्तों ये भी दर्द में यूज़ होता है। अब अगले की बात करते हैं PT paracetamol, tramadol, OD ondansetron, OZ ornidazole, SB sulbactam, H diuretic water pills. मतलब ये जब जितने भी OD, किसी में OD होगा, किसी में OZ होगा, किसी में SB होगा, किसी में H होगा, ये सब चीज़ें लिखी रहेंगी। तो वो कौन सी ऐसी medicine है अब दोस्तों जिसमें OD, OZ, SB, H लिखा रहता है। आपने देखा होगा ये चीज़ें लिखी रहती हैं, अगर आप ध्यान से देखोगे medicines को तो ये चीज़ें लिखी भी रहती हैं आगे, जैसे पैरासीटामोल, ट्रामाडोल, ये सब चीज़ें। तो हम आने वाली स्लाइड में यही देखने वाले हैं वो कौन सी ऐसी medicine है जिनके आगे ये सब चीज़ लिखा रहता है।
तो this video only for the educational purpose. Before take any medication consult your doctors. खाने से पहले आपको कंसल्ट करना चाहिए। ये मैं एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाता हूँ वीडियो दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जीरोडोल PT। अब PT मतलब पैरासीटामोल, ट्रामाडोल मैंने बताया था, जो जीरोडोल PT आ गया जिसमें एसिलोफिना पैरासीटामोल होता है, जो कि सीवियर पेन में जब बहुत ज़्यादा दर्द रहता है तब इसको दिया जाता है। अब दूसरा है जेनफ्लॉक्स OZ, जिसमें ऑफ्लॉक्सासिन और ओनिडाजोल आ गया। OZ मतलब ओनिडाजोल, और ये दोनों कॉम्बिनेशंस आते हैं दोस्तों, जिसका यूज़ हम इन्फेक्शंस में किया जाता है। अब अगले की बात करते हैं, हमने देखा था SB। SB मतलब होता है सल्बैक्टम। मोनोसेफ आ गया, SB लगा दिया। मोनोसेफ में सेफिक्ट्राजोन भी होता है और SB लगा दिया, मतलब सल्बैक्टम उसके साथ है, जिसका यूज़ इन्फेक्शंस में किया जाता है। टाइफाइड फीवर में बहुत ज़्यादा इन्फेक्शंस हो जाते हैं, रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शंस, UTI में, मतलब और भी बहुत सारे इन्फेक्शंस है उसमें किया जाता है। अब अगले suffix की बात करेंगे, जैसे L आ गया, लिवोसेट्राजिन हो गया, LB lactic acid bacillus, DT diuretic in water, CV clavulanate, CR control release, DSR मतलब होता है एंटीटसिव, ठीक है, MD mouth dissolving. अब बहुत सारी medicine है जिनके आगे ये चीज़ें लिखी रहती हैं कि भाई LB हो गया, DT, CV, CR, DSR, MD। एक तो बिना उसके भी आती है, बिना suffix से भी आती है, लेकिन कुछ medicine के आगे suffix लग जाता है तो समझ नहीं आता उसमें है क्या। तो ये अगर इनके आगे लगा रहता है तो उनसे हम ये जान सकते हैं कि किस चीज़ की बात कर रहे थे, उसमें मतलब क्या एडिशनल सॉल्ट जो है वो यूज़ किया गया है, जैसे CV हो गया या CR है, DSR है, क्या है क्या आखिरकार। तो हम देखने वाले हैं यही चीज़ है। और दोस्तों ध्यान रहे, ये मतलब बहुत ज़्यादा हैं अभी तो, ये मैं इस वीडियो में तो कुछ ही बता रहा हूँ, बट आप देखोगे कि suffix तो बहुत सारे हैं, क्योंकि हज़ारों लाखों medicine है, बहुत ज़्यादा medicine है। तो आप किस किस के मतलब एक कॉमनली अगर आपको पता चल लग गए तो it will be better. तो चलिए स्टार्ट करते हैं पेंटोप DSR, ठीक है दोस्तों। इसमें pantoprazole sodium and domperidone SR होता है। देखो सस्टेन रिलीज आ गया, DSR भी लग गया इसमें, मतलब सब आ गया। अरिस्टो की है ये, जिसका यूज़ गैस जब बनती है तब किया जाता है। नॉर्मली अब लोगों को भी कि DSR है कि अच्छा गैस की है medicine, अब हर किसी को इसके बारे में पता लग गया कि गैस की medicine है, खाली पेट खाते हैं, मतलब इतना ज़्यादा सबको ये चीज़ें पता लग चुकी हैं। अब अगली medicine की बात करते हैं। अब हम अगला है अपना है, अगली स्लाइड ही है मॉक्सीवोर 625 LB। LB मैंने बताया था लैक्टिक एसिड बेसिलस, Amoxicillin potassium lactic acid इसमें इन्फेक्शन में यूज़ किया जाता है दोस्तों, ध्यान रखें इस बात का। अगली बात करते हैं हम, अगले स्लाइड पर चलते हैं। यह है मॉक्सिकाइंड CV। CV मतलब बताया था क्लेवुनेट, मॉक्सिकाइंड एमोक्सिलिन पोटेशियम क्लेवुनेट, जिसका यूज़ बहुत ज़्यादा किया जाता है, इन्फेक्शन में किया जाता है। नॉर्मली जो सॉफ्ट टिश्यू इन्फेक्शंस होते हैं उसमें क्या जाता है, दांतों में इन्फेक्शंस या स्किन पर जो सॉफ्ट टिश्यू होते हैं वहाँ से सबसे ज़्यादा इसका यूज़ किया जाता है। अगले की बात करें तो जीरोडोल CR, मतलब CR का बताया है कंट्रोल रिलीज़, मतलब कंट्रोल रिलीज़ मतलब धीरे धीरे उसका रिलीज़ होगा। मतलब अगर एक डे में एक ही खानी है तो उसका क्या रहेगा, अगर सुबह को किसी ने खाई तो शाम तक असर रहेगा, क्योंकि वो धीरे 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 कंट्रोल रिलीज़ होता रहेगा। बट इसके कुछ ना साइड इफेक्ट ज़रूर होते हैं, फिर असर दिखाता है, साइड इफेक्ट होते हैं फिर असर दिखाता है, ऐसे होता है। तो अब हम आगे suffix की बात करते हैं, वो कौन से ऐसे suffix है। अब देखिए दोस्तों, MF mefenamic acid, lax LX laxative, P paracetamol, TZ tinidazole, CTZ cetirizine, T आ गया, telmisartan AV, atorvastatin M, montelukast, मतलब ये suffix आ गए। अब इन suffix की बात करते हैं, टिनिडाजोल, सिट्राजिन, T लगा देते हैं, AV लगा देते हैं, M लगा देते हैं। बहुत मतलब medicine आती हैं उनका आगे ना suffix लगे रहते हैं, जैसे medicine का नाम होता है कुछ भी तो M लगा होता है उसके आगे, ठीक है। मैं आगे medicine भी बताऊंगा वो कौन सी ऐसी medicine है। T लगा होता है, अच्छा टेलमिसार्टन है इसमें, CTZ है मतलब सिट्राजिन है। चलो इन चीज़ों से जो है पता लग जाता है, क्योंकि डॉक्टर क्या करते हैं प्रिस्क्रिप्शन जब लिखते हैं तो उनका आगे suffix का भी यूज़ करते हैं, तो कुछ तो समझ नहीं आता कि भाई है क्या, कुछ को तो कुछ समझ जाते हैं कि अच्छा ये चीज़ हो सकती है, हो सकती है, वो श्योर नहीं होते हैं। अगर ये चीज़ें पता रहेंगी तो वो चीज़ें हम क्लियर भी कर सकते हैं दोस्तों। तो आने वाली स्लाइड में मैं medicine के बारे में बता रहा हूँ कि वो कौन सी ऐसी medicine हैं। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं हम अगले स्लाइड पर अपनी। ये मोंटिना LDT, montelukast और लीवोसेट्राजिन, DT बताया है सस्टेन डिस्पेंस, अरिस्टो क्या थी, नॉरफ्लॉक TZ आता है, टिनिडाजोल RF, ठीक है, टीना नॉरफ्लॉक TZ मतलब डायरिया में और आपका उल्टी दस्त वगैरह जब हो जाते हैं तो बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, एंटी इन्फेक्टिव ड्रग है मतलब ये। अब जाते हैं इकोस्प्रिन AV, AV का बताया था atorvastatin, मतलब इसमें atorvastatin है, जैसे एंटी कोगुलेंट है, इसका यूज़ कोलेस्ट्रॉल वाले बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं इसको। अब अगले की बात करते हैं पेंडोम OD, जिसमें pantoprazole enteric coated, domperidone sustain release CP, मतलब देखो पेंटोप्राजोल एंटेरिक कोटेड एंटेरिक कोटेड होता है वो होते हैं जो एंटेरिक जो हमारे जो हैं इंटेस्टाइन के लिए स्पेसिफिकली बनाई जाती हैं। सस्टेन रिलीज मैंने बताया कि धीरे धीरे वो जो है पूरे दिन में रिलीज़ होती रहेगी, मतलब इसका असर पूरे दिन में होगा। अब एटोरिका MR, एटोरिकॉक्सिब एंड थाइको MR का बताया था मैंने, मसल्स रिलैक्सेंस, MR का मसल्स रिलैक्सेंस होता है, इस बात का भी ध्यान रखें। एटोरिका MR के नाम से आता है वो। इसका यूज़ मसल्स रिलैक्सेंस में किया जाता है, जैसे और इसका यूज़ जो है ऑर्थोपेडिक जो डॉक्टर होते हैं ना, जो हड्डी वाले डॉक्टर होते हैं, वो सबसे ज़्यादा इसका यूज़ करते हैं। कुछ नहीं है तो यही दे दो, क्योंकि ट्रामाडोल भी चलता है, बट ट्रामाडोल जो है बहुत ज़्यादा दर्द हो ना तब यूज़ किया जाता है। अब अगले की बात करते हैं दोस्तों, देखते हैं अगला क्या है। ये है पयूष MF, tranexamic acid, mefenamic acid होता है इसमें। MF मतलब मेफेनेमिक एसिड, इस बात का ध्यान रखें। जैसे ब्लीडिंग हो रही है किसी को तब इसका यूज़ किया जाता है। ब्लीडिंग किसी भी इन्फेक्टिव या मेंस्ट्रुअल पीरियड में ब्लीडिंग होती है, किसी भी उसमें ब्लीडिंग होती है, तब इसका यूज़ किया जाता है। Before take any medication consult ज़रूर करें। I hope दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching it.